चलिए स्टार्ट करते हैं। रिजिड स्ट्रक्चर में कैसे सॉल्व करते हैं हम डिग्री ऑफ Indeterminacy, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं डीएस। अब इसका मैंने फॉर्मूला बताया था फर्स्ट क्लास में कि भाई जब रिजिड होता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, वेल्डिंग मान के चलते हैं। तो इसमें जो Internal फॉर्मूला होता है वो चेंज हो जाता है। तो सबसे पहले हम इंटरनली निकाल लेते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री इंटू ए, या तो फिर क्या बोल सकते हो थ्री इंटू सी, जिसको हम क्या बोलते हैं नंबर ऑफ कट्स। देखो स्ट्रक्चर एनालिसिस में ऐसा बहुत सारा तरीका होता है जिसको अपन शॉर्टकट बोलते हैं। तो पहले मैं आपको जस्ट बेसिक सिखा दे रहा हूँ, जिस समय मेरे को लगेगा कि आपको इसके हिसाब से मेरे को कंपटीशन लेवल को भी बताना है, तो यही जो मैं सिखाया हूँ इसी फॉर्मूले से ही मैं आपको कंपटीशन क्वेश्चन भी सॉल्व करना सिखा दूँगा, ठीक है। मैक्सिमम सा फॉर्मूला जो अपन को दुनिया भर का देखते हैं अलग अलग साइट में या बुक में, जरूरत नहीं पड़ेगा, इसी फॉर्मूले से आपको सब सिखा दूँगा, बस आपको इसको अच्छे से सीखना होगा, ठीक है। तो इस पर ध्यान दीजिएगा। इसका Internal यहाँ पर रिजिड स्ट्रक्चर था तो Internal फॉर्मूला क्या हो गया, थ्री इंटू ए या तो थ्री इंटू सी बोल सकते हैं, ठीक है। इसको क्या इंटू थ्री इंटू सी बोल सकते हैं। यहाँ पर क्या है ये नंबर ऑफ क्लोज लूप्स, जैसे ये एक क्लोज लूप है, ये एक क्लोज लूप है, ये एक क्लोज लूप है, यहाँ पर क्या है ये क्लोज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये समझ में आ गया। और इसका रिजिड फ्लेक्सिबल में क्या होता था, फ्लेक्सिबल में हो जाता था M minus two J minus R, ठीक है। तो जो किससे पहले वाले क्लास में मैंने बताया था। और आई की अगर बात करूँ, सॉरी ई की बात करूँ, तो ई का वैल्यू क्या होता है, ये तो चेंज ही नहीं होगा कभी, है ना। तो अब इसको देखो, इसको रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पर मैंने ऐसे एक वेल्डिंग शेप का बना दिया। तो यहाँ वेल्डिंग कर देते हैं, या तो क्वेश्चन में लिख देता है रिजिड स्ट्रक्चर, ठीक है। ये शेप बना होगा तो समझ जाना कि ये रिजिड स्ट्रक्चर है, नहीं बना होगा तो यहाँ लिखा होगा कि ये रिजिड स्ट्रक्चर है या तो फिर स्टिफ जॉइंटेड फ्रेम्स है, ठीक है। तो यहाँ इसको कंसिडर कर लेता हूँ वन, इसको मैं मान लेता हूँ टू, इसको मान लेता हूँ थ्री। यहाँ सपोर्ट रिएक्शन कितने आएँगे, देखो ये दोनों तीनों हिंज है, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आएँगे आपका सिक्स। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, टू प्लस टू प्लस टू, ठीक है, माइनस यहाँ पर इक्विलिब्रियम इक्वेशन कितना है थ्री। यहीं अगर मैं सी की बात करूँ या फिर क्लोज लूप की बात करूँ तो कितना है थ्री, तो कितना हो गया थ्री इंटू थ्री, ठीक है, वैल्यू कितना आ गया आपका नाइन। और यहाँ पर देखो कितना आएगा वैल्यू, आई की अगर मैं बात करूँ तो आई का वैल्यू यहाँ पर आर का वैल्यू किसमें काउंट कर लिए थे तो कितना आया two plus two plus two, कितना आया आपका सिक्स। तो क्या लिख सकता है यहाँ पर मैं इसको सिक्स माइनस थ्री, ये क्या आ गया आपका थ्री। तो टोटल कितना आएगा देखो, टी की वैल्यू बात करें तो क्या होगा, E plus I is equals to nine plus three is equals to twelve, ठीक है। तो क्या लिख सकता, structure is statically indeterminate by twelve degree, ठीक है।
इस क्वेश्चन में आ जाते हैं तो यहाँ पर वेल्डिंग बना होगा, जैसे ये ये किए हैं, मैंने शेप शेड किए हैं, मैं वैसा ना करके यहाँ पर सीधा नंबरिंग कर देता हूँ, वन टू थ्री फोर, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या देखो फिक्स है, यहाँ कितने रिएक्शन लगेंगे, तीन, ठीक है, यहाँ कितने लगेंगे, तीन, ऐसा। तो यहाँ कितना हो, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर मैं कैपिटल आर की बात करूं तो कितना देख लो, three plus three plus three plus three, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका ट्वेल्व। और यहाँ स्मॉल आर की बात करूं तो कितना होगा, वो थ्री होगा। ए की बात करूं तो यहां पर क्या हो गया, आई थ्री इंटू कितना क्लोज एरिया है, चार, तो क्या लिखूंगा फोर, तो कितना लिखूंगा मैं, ट्वेल्व। तो यहां से क्या पता चला, ई की वैल्यू कितनी आएगी, ई की वैल्यू कितनी आ जाएगी देखो, आर माइनस आर, जो क्या आएगा twelve minus three is equal to nine, ठीक है। तो यहां पर टी की वैल्यू क्या होगी, E plus I is equal to, क्या लिख सकता है यहां पर मैं, ये क्या आ गया नाइन प्लस ट्वेल्व, कितना होगा ये, ये आएगा आपका ट्वेंटी वन, ठीक है। तो मतलब structure is statically indeterminate by twenty one degree, ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में देखो ये एक क्लोज लूप बना है, इसको मैं यहाँ पर कैसे शेड करूंगा, देखो यहाँ ये ऐसा शेड हो गया, ये ऐसा शेड हो गया, ये यहाँ वेल्डिंग होता है, ये तीन साइड से वेल्डिंग होगा, ये दो साइड से वेल्डिंग, यहाँ ऐसा वेल्डिंग कर दिया, इसको मैं ऐसा वेल्डिंग कर दिया, ठीक है। तो अब ये क्या हो गया वन, तो यहां पर देखो क्या लिख सकता मैं, ई की वैल्यू क्या हो गई आर माइनस आर, तो यहां देखो कितना है वन टू थ्री फोर, ये चार क्या है आपके फिक्स है, तो यहां पर क्या लिख सकता मैं three plus three plus three plus three, ये क्या कैपिटल आर हो गया, माइनस स्मॉल आर कितना होगा थ्री होगा, तो वैल्यू कितना आया ट्वेल्व माइनस थ्री, तो ई की वैल्यू कितनी आ गई नाइन, ठीक है। अब यहां आई की वैल्यू बच गई, तो आई की वैल्यू कितनी आएगी, एक ही क्लोज लूप बना है, बाकी तो ओपन है, तो three into one that means three. अब इससे क्या पता चला कि भाई टोटल कितना हो जाएगा, E plus I is equals to nine plus three is equals to twelve, ठीक है। तो structure is statically indeterminate by twelfth degree.
तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में देखो कैसा बनेगा। इसको भी क्या कर दिया मैंने, वेल्ड कर दिया। जितने साइड से जुड़ा होता है उनको उसको वेल्ड करते हैं, है ना। तो वेल्डिंग कैसे करते हैं, कॉर्नर्स में होता है, जॉइंट्स में होता है, तो इसी हिसाब से करेंगे। तो यहाँ पर देखो फिक्स है, तो एक रिएक्शन, दो, तीन, एक, दो, तीन, यहाँ हिंज है और यहाँ हिंज है, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ जगह नहीं है तो मैं यहाँ पर एक ऐसा, एक ऐसा बना देता हूँ, यहाँ एक ऐसा और ये ऐसा बना देता हूँ, ठीक है। तो इस कंडीशन में देखो कैपिटल आर की वैल्यू करूँ कितना है, three plus three plus two plus two, ठीक है। तो वैल्यू कितना हो गया, टेन। यहाँ स्मॉल आर की बात करूँ तो कितना होगा, थ्री। तो इससे क्या पता चला, कैपिटल ई की वैल्यू कितनी आएगी, आर माइनस आर, जो कि कितना होगा आपका ten minus three is equals to seven, है ना। यहां पर इसकी अगर मैं बात करूं तो यहां देखो क्या आएगा, ये एक है, बाकी क्लोज लूप ये है क्या, नहीं ना ये भी जोड़ रहा है ना ये जोड़ रहा है। तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री इंटू ए, जहां पर क्या है three into one is equals to three. तो क्या प-, क्या देखने मिल रहा है मुझे, मुझे ये पता चला कि भाई टी की वैल्यू क्या होगी, E plus I is equals to seven plus three is equals to ten. तो क्या लिख सकते हैं, structure is statically indeterminate by tenth degree, ठीक है। तो ये बेसिक कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम ये देखेंगे कि भाई टेंशन कोफिशिएंट मेथड, ठीक है, टेंशन कोफिशिएंट मेथड या फिर मेथड ऑफ टेंशन, इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, इसका डेरिवेशन बताऊंगा। उसके बाद न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे टू डायमेंशन के लिए और थ्री डायमेंशन के लिए, ठीक है। Thank you.